कि गौरा बसाली उस सिख कौम को क्यूं इतना मैं मान देती हूं कि गौरा बसाली उस सिख कौम को क्यूं इतना मैं मान देती हूं आज देश की अजादी में इस खुली हवा की सांस में और ये जो आप अजादी से घूम रहे हो न सरदार भगत सिंग भी सिख कौम से थे सादवी डेवा ठाकूर्दा नाता तुसी सुन्याई होगेगा जो सोशल मीडिया ते काफी पर चलीता है तेहुन सादवी डेवा ठाकूर्दे के नवा ब्यान सामने आया जिस्चे उनना तक्त स्री अकाल तक साहिदे कारजकारी जठिदार ग्यानी हर्प्रे सिंग दे ब्यान दी शलागा किती जिस्चे सादवी ने किहा कि क्रोना ना निजिठन लेशिक कौम दे जठिदार दा ब्यान बहुत शलागा योग है दिरस साद्वी देवा ठाकूर एक देवा फाउंडेशन देटर है वाई गुरुज खालसा वाई गुरु फते आज मैं पुरी समोचे दुनिया को एक संदेश देना चाहती हूँ मैं साद्वी देवा ठाकूर आपको बता दू कि मैं फैन भगत सिंग की क्यूं हूँ सिख कौम का इतना मान करती क्यूं हूँ सारे सवालों के जबाब हो सकता है आज एक ही संदेश से मिल जाए कि गौरा वसाली उस सिख कौम को क्यूं इतना मैं मान देती हूँ सुनो ध्यान से हर परीट सिंग जथेदार हर मंदर साब आज उनका बड़ा सोना ब्यान आया बड़ी सोनी गाल की थी कि प्रमात्मा ना करे कोई विपता आजे अमेरिकाच बसे ओ हिंदूस्तानी बचे अगर कोई विपता आएगी तो हर मंदर साब के से एक संदेश है कि वो गुर्द्वारो के गुलक खोल दिये जाएंगे तो मान हुआ होगा शायद सिख कोम प्याज दूसरी विशेस बात जो उन्होंने कही कि वहां की गौर्मेंट को गौर्मेंट ने खालसा से यानि की गुर्द्वारों से साहिता बांगी और बोला कि अगर कोई विपता आएगी तो लंगर की विवस्था ये गुर्द्वारों से और सिख कोम करेगे कैसा लग रहा है सुनने में अच्छा लग रहा होगा ना तीसरी एक और बात मैं बता दूं इसके साथ साथ आज सहीद भगत सिंग सरदार भगत सिंग आज देश की अजादी में इस खुली हवा की सांस में और ये ज कहां सुचे सचे रो लेकिन कहां समझ में आता है उन्होंने पहले कहां हाथ बनके सस्रीकाल बुलाओ उन्होंने कब कहां कि तुम हाथ मिलाओ मैं आपकी साथ हुई देवा ठाकुर डारेक्टर देवा इंडिया फाउंडेशन वाई गुरुज खालसा वाई गुरु फते अ संदेश को दुनिया में जरूर पहुंचाना झालसा वाई बनके साथ हुई